नमस्कार दोस्तों, मैं Miscellaneous Master फिर से हाजिर हूँ अपने एक नए वीडियो के साथ। जिन दोस्तों ने मेरे channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो, सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, Government of India Ministry of Finance का जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है वो 23 अप्रैल 2020 यानी अभी अभी एक ऑर्डर जारी किया है। DA के रिगार्डिंग है, जैसे कि इसमें दे रखा है Freezing of dear allowances of central government employee और पेंशनर। जितने लोग सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं और पेंशनर है, उनका जो DA जनवरी के लिए अनाउंस किया गया था 4%, उसको फ्रीज कर दिया गया है, मतलब कि अभी वो नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा जुलाई 2021 तक जो भी, जैसे जनवरी 2020 का DA 4% आया था, इसके बाद फिर जुलाई 2020 में आने वाला था, या फिर जनवरी 2021 में जो आता है, इन तीन DA का मतलब 18 महीने का जो DA है इसको अभी फ्रीज कर दिया गया है, रोक दिया गया है। कोई भी नया DA अनाउंस अभी नहीं किया जाएगा। एक ही बार जुलाई 2021 जब आएगा तो उसमें जो पिछले तीन DA जो जनवरी 2020, जुलाई 2020 और जनवरी 2021 के तीन DA होंगे, उन सबको जोड़ के दिया जाएगा, जुलाई 2021 में काउंट किया जाएगा। तो जो तीन हमारे 18 महीने के DA होंगे, जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय और पेंशनर है, उस DA को फ्रीज किया जा रहा है, मतलब अभी पे नहीं किया जाएगा। इसमें और जो पॉइंट्स हैं मैं मेन वो दिखा दे रहा हूँ आपको। जैसा कि यहाँ वही बोला जा रहा है कि फर्स्ट जुलाई 2020 एंड फर्स्ट जनवरी 2020 ये जो भी था ये पेड नहीं किया जाएगा। लेकिन अभी जो करंट DA चल रहा है, मतलब 17% अभी जुलाई 2019 को जो आया था उसको लेके 17% जो चल रहा है वो DA पे होता रहेगा। उसके अलावा जो जनवरी, जुलाई और नेक्स्ट ईयर का जनवरी में मिलने वाला था उस DA को सिर्फ फ्रीज किया गया है। जुलाई 2021 में जो भी ये तीन DA नहीं दिए जा रहे, ये सब जोड़ कर जुलाई 2021 से स्टार्ट किया जाएगा, लेकिन इसके लिए कोई भी एरियर्स नहीं दिया जाएगा। जैसे दे रखा है कि यहाँ पे कि जो भी जुलाई 1 जुलाई 2021 को DA बनेगा वो दे दिया जाएगा, लेकिन उसका एरियर जो 18 महीने का एरियर हो रहा है वो नहीं दिया जाएगा। तो यानी कि लास्ट ईयर जुलाई 2019 में DA बढ़ के 17% हुआ था, वही DA अब जुलाई 2021 तक चलेगा 17% ही। उसके बाद जुलाई 2021 में जो नया DA का ऑर्डर आएगा वो सब जोड़ के एक ही बार होगा, लेकिन कोई भी एरियर नहीं मिलेगा जो 18 महीने का गैप हो रहा है। उसी का ये हिंदी में दे रखा है कि केंद्र सरकार के कर्मचारियों की महंगाई भत्ते और केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों की महंगाई राहत की मौजूदा दरों को जुलाई 2021 तक रोकने के संबंध में जो लेटर आया था, इसमें बोला गया है 1 जुलाई 2020, 1 जनवरी 2021 से दे महंगाई भत्ते और महंगाई राहत की अतिरिक्त किस्तों का भुगतान भी नहीं किया जाएगा, तथापि महंगाई भत्ते और महंगाई राहत का मौजूदा दरों पर भुगतान किया जाता रहेगा। यानी जो अभी 17% चल रहा है उस पर भुगतान होगा सैलरी के साथ। नया जो ऐड हो रहा था जनवरी से 4% वो अभी नहीं दिया जाएगा। जैसा ही सरकार द्वारा 1 जुलाई 2021 से दे महंगाई भत्ते और महंगाई राहत की भावी किस्तों को जारी करने का निर्णय लिया जाता है। एक जनवरी 2020, एक जुलाई 2020 और एक जनवरी 2021 से प्रभावी महंगाई भत्ते और महंगाई राहत की दरों को प्रभावी प्रभाव से बहाल कर दिया जाएगा और उन्हें एक जुलाई 2021 से प्रभावी संचयी संशोधित दर में सम्मिलित कर दिया जाएगा। जो भी तीन DA नहीं मिल रहा है, एक जनवरी और एक जुलाई 2020 और एक जनवरी 2021 को, ये सबको एक जुलाई 2021 से प्रभाव में लाया जाएगा। लेकिन इसके लिए कोई भी एरियर्स जो है, जैसे कि दे रखा है 2020 से एक जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक की अवधि का कोई भी बकाया नहीं दिया जाएगा। और ये जो ऑर्डर है, ये सभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई और पेंशनर हैं, उन सबके लिए लागू होगा। तो अब एक तरीके से बोल सकते हैं कि लास्ट जो DA आया था सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई के लिए, वो जुलाई 2019 में आया था। अब अगला जो आएगा DA वो जुलाई 2021 में आया था, दो साल के गैप पे, जिसमें 18 महीने का आपका DA एरियर जो होता वो भी आपको नहीं दिया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के कारण जो लॉकडाउन हुआ है, वो नुकसान को पूरा करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का ये ऑर्डर आया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।